दोस्तों, आप लोग अपने फ़ोन से बेहतरीन पोस्टर बनाने के लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा, क्योंकि रिपब्लिक डे पास में ही आने वाला है। तो आप लोग रिपब्लिक डे का पोस्टर बना सकते हैं। अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो आपने कई सारे पोस्टर बनाना सीख जाना है। तो दोस्तों, आप लोग को इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। जैसे ही आप एप्लीकेशन खोलेंगे, अपने ऐप को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुल जाएगा। अब ये ऐप कौन सा है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा और कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको इसी वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। तो आपको इस ऐप को ऐसे ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप ओके कर देंगे तो यहाँ से जो टेक्स्ट लिखा हुआ था तो हट जाएगा, ठीक है। अब आपको एक पोस्टर लेना है। इसमें कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आप बिना सुने बिना देखे वीडियो को आप नहीं कर पाओगे, लेकिन है बहुत ही आसान तरीका। तो आपको जाना है ऊपर थ्री पॉइंट्स पर। पॉइंट्स पर जाने के बाद में आपको यूज इमेज फ्रॉम गैलरी पर जाना है। यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपकी जो सभी फ़ोटो होंगी वो आपके सामने आ जाएंगी। तो आपको सीधा जाना है इस पर। जैसे ही आप जाएंगे तो आपके पास में कुछ फ़ोटो होंगी, मैं आपको दिखा रहा हूँ फ़ोटो कौन सी होंगी। तो आपको एक ऐसा पोस्टर ले लेना है, ठीक है। जब आप एक ऐसा पोस्टर लेंगे, अब ये पोस्टर आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, आपको सीधा जाना है अपने गैलरी पर और वहाँ आपको सीधा जाना है गूगल पर। गूगल से आप ऐसा पोस्टर डाउनलोड कर लीजिए, रिपब्लिक डे लिख दीजिएगा, रिपब्लिक डे पोस्टर, तो आपके सामने ऐसा पोस्टर आ जाएगा, ठीक है। आप डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ से राइट के निशान पर क्लिक करके ऐसा सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद में फ्रेंड्स, अब सिंपली आपको जाना है प्लस के आइकन पर। जैसे ही आप प्लस के आइकन पर जाएंगे तो आपके सामने फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप इस पर जाकर क्लिक कीजिए। फ्रॉम गैलरी पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके फिर सामने थ्री लाइंस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको एक इमेज, अपनी फ़ोटो ले लेनी है, ठीक है। अपनी फ़ोटो लेने के बाद में जैसे कि मैंने ये फ़ोटो ले लेनी है, ठीक है। ये फ़ोटो जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ये फ़ोटो ऐसी आ गई, इसको ऐसे कट कर लेना है, बिल्कुल फिट फ़ोटो के साइज से कट बराबर करके, ठीक है। अब नीचे ओके के निशान पर, राइट के निशान पर क्लिक करके इसको हम फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ से थोड़ा सा इस फ़ोटो को छोटा करना है, यहाँ पॉइंट्स पर क्लिक करके इस फ़ोटो को छोटा बड़ा कर लेंगे। इस फ़ोटो को एक जिस जगह पर हमको सेलेक्ट करना होगा सेलेक्ट कर लेंगे और इसको इसका साइज छोटा कर लेंगे, ठीक है। तो हमें जिस प्रकार सेलेक्ट करना होगा इसको ऐसे सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद में एक साइड पर क्लिक कर देंगे, रख देंगे इसको, हैं। अब आपको जाना है सीधा फ़ोटो इस ऑप्शन पर। इस ऑप्शन पर जाने के बाद में नीचे आपको आना है सीधा साइड पर।
अब इसका हमें वाइट बैकग्राउंड हटाना है तो कैसे हटाना है, ठीक है। सीधा इस पर ईज़र इरेज कलर पर जाएंगे, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इसको इनेबल करेंगे तो आपका ये वाइट बैकग्राउंड हट गया है। अब आप यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद में फिर से हम अपनी फ़ोटो पर क्लिक कर देना है। आप ये देखिए कैसा हमारा फ़ोटो सेलेक्ट हो चुका है। अब आपको इस पर लिखना है हैप्पी रिपब्लिक डे। तो लिखने के लिए बहुत ही बेस्ट फ्रंट आएगा, तो आप बहुत ही बेस्ट तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अब आपको इस पर लिखने के लिए जाना होगा ए के ऑप्शन पर। ए के ऑप्शन पर जैसे ही आप जाएंगे तो आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है, जहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है। यहाँ पर क्लिक करके आपको फ्रेंड्स आपको सीधा जाना है एडिट के ऑप्शन पर। एडिट के ऑप्शन पर जाने के बाद में इस टेक्स्ट को डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद में आपको लिखना है हैप्पी, इस पर लिखना है हैप्पी इंडिपेंडेंस। मैंने लिख दिया है हैप्पी रिपब्लिक डे। अब इस पर लिखने के बाद में ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं कि आ गया है आपका लिख के। अब इसका हमें स्टाइलिश लिखना है इस पर, बिल्कुल स्टाइल में, तो आपको जाना होगा साइड में और ये कर्व पर आपको क्लिक करना है। ए बी सी लिखा लिखा है जिस ऑप्शन पर आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। मैंने ऐसा कर दिया है, जिस टाइप से आपको करना है कर सकते हैं, ठीक है। अब राइट के निशान पर क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद में अब आपको जाना है स्टाइल पर। ये स्टाइल का ऑप्शन है, आप इस पर जाएंगे और जिस स्टाइल में आपको लिखना होगा तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कि मैंने कैसे स्टाइल पर लिख दिया है। अब उसके बाद में अब आपको और स्टाइल में जाना है तो आपको फ्रंट के ऑप्शन पर जाना है। फ्रंट के ऑप्शन पर जाने के बाद में आपको कोई एक सा चूज़ कर लेना है जिस फ्रंट पर आप लिखना चाहते हो। मैं एक फ्रंट चूज़ कर लूँगा। चूज़ करने के बाद में ओके पर ओके कर देंगे, ठीक है। ओके करने के बाद में आप देख सकते हैं कि हमारा लिख गया। अब इस पर लिखना है 2021, तो उसी प्रकार से हम इस पर 2021 भी लिख देंगे। जिस प्रकार से मैंने ये हैप्पी रिपब्लिक डे लिखा है, आप उसी प्रकार से 2021 भी लिख सकते हैं और जो जो आपको इस पोस्टर पर लिखना है वो आप लिख सकते हैं इसी प्रकार से, ठीक है। अब आपको इस वीडियो को सेव कैसे करना है वो मैं आपको बता दूं। ऊपर जाएंगे, इस पर क्लिक करने के बाद में सेव एज इमेज पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है save to gallery, save to gallery पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में आपका जो पोस्टर होगा सेव हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी यार, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना और कम से कम पाँच छः लोगों को शेयर ज़रूर कर देना। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को रिश्तेदारों को शेयर करें ताकि वो भी इस टाइप की फ़ोटो में पोस्टर बना सकें।